हेलो दोस्तों, I am Ankit Singh, welcome in my channel Studyclasses. दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसे ट्रिक दूंगा जिससे आप अपने बोर्ड एग्जाम में 95% मार्क पा सकते हैं। 95% मार्क कैसे पाएंगे, आज जो ट्रिक है ना, आप इसको फॉलो करिए, ज़रूर है 95% आप मार्क पाएंगे। पहले तो आप बताइए, आप पाना चाहते कि नहीं चाहते, चाहते हैं कि नहीं चाहते? यदि चाहते हैं तभी इस चैनल को देख रहे होंगे, नहीं तो अब तक तो इस चैनल से हट गए होते। ले आपके घर में यदि कोई भी बच्चा हो तो उसको जरूर इस वीडियो को बताइएगा, ये देखो तभी तो तुम 95% पा सकते हो, नहीं तो नहीं पा सकते हो। तो चलिए मैं दोस्तों, मैं जो कुछ ट्रिक लेकर के आया हूँ उसकी तरफ मैं चलता हूँ। तो दोस्तों पहला ट्रिक है कि आप जो 95% मार्क लाने के लिए कह रहे हैं उसको दिल से चाहते हैं कि नहीं चाहते, हार्टली और नॉट, दिल से चाहते हैं कि नहीं चाहते। बस दूसरे को देखी देखा तो नहीं कह रहे हैं ना कि वो जो 95% कह रहा है लाने के लिए तो मैं भी लाऊंगा, नहीं, देखी देखा में तो नहीं कर रहे ना। आप पहले प्रण करो, दिल से चाह रहे हो कि नहीं चाह रहे। यदि दिल से नहीं चाह रहे हो तो नहीं हो सकता, कभी नहीं हो सकता। आप किसी के देखी देखा, किसी के दबाव में, पापा के दबाव में, मम्मी के दबाव में, इस तरीके से यदि आप कह रहे हो कि मैं भी नहीं कह रहे हो कि मैं भी यार 95% मार्क लाना चाहता हूँ, लाऊंगा, यदि आप ऐसे कर रहे होंगे तो पक्का 95% आपको लाने की इच्छा है ही नहीं। आप रोते हुए मन से कर रहे हैं यार, आपकी हार्टली डिजायर है ही नहीं, बर्निंग डिजायर है कि नहीं है। यदि बर्निंग डिजायर होगा तभी कुछ होगा, नहीं तो नहीं होगा। ओके, यदि आपके अंदर बर्निंग डिजायर हो गई, आपके अंदर चाहत हो गई कि हाँ मैं दिल से चाहता हूँ, तब हम लोग चलते हैं अगले स्टेप पर। अगला स्टेप है कंट्रोल your mind. आपको अपने दिमाग पर कंट्रोल करना होगा। ओके, कैसे दिमाग पर कंट्रोल करना होगा? आप तब तक 10 मिनट बैठ के पढ़ रहे हैं, ओके, तब तक कहीं चलते हैं, चल दोस्तों के साथ गप्पे लड़ाते, एक एक घंटा बैठ करके किसी टॉपिक पर झूठ में बहस करते रहते हैं जिसका कोई रिजल्ट नहीं निकलने वाला है। आप बैठ करके उसी टॉपिक पर एक एक घंटा, डेढ़ डेढ़ घंटा, दो दो घंटे बहस करने में बीत जाते, यहाँ तक कि कभी कभी 12 के बजाय 1 बजे रात रात तक बहस होती रहती, लेकिन उस बहस का कोई रिजल्ट नहीं। कहीं आप ऐसी गलती तो नहीं कर रहे हैं ना कि कहीं बैठ करके किसी बेफुजूल टॉपिक पर बैठ करके आप अपना समय गंवा रहे हैं। यदि आप ऐसा कर रहे हो तभी छोड़ दीजिए उस जगह से, अपने उस कमेटी को छोड़ दीजिए। यदि आप ऐसी गलती कर रहे हो तो आपको अपने दिमाग पर कंट्रोल करना होगा। यदि आप स्मोकिंग तो नहीं कर रहे हैं, यदि आप स्मोकिंग कर रहे हो, दारू पी रहे हो, इस प्रकार से यदि चीज़ें आपको लत पकड़ी हुई तो भी आप इसको अवॉइड ज़रूर कर दीजिए। कंट्रोल your mind यार, आप अपने दिमाग पर बुरी चीज़ों तरफ से, बुरी चीज़ों, आप जो मोबाइल में बैठ करके घंटों घंटों गेम खेलते रहते हैं तो भी आपको समय का पता नहीं चलता, लेकिन नहीं, अब आपको चीज़ें सब छोड़ दो, क्योंकि आपने दिल से प्रण ले लिया है कि मेरे को 95% मार्क लाना है। तो आप उन सब चीज़ों से आप दूरी बना लो जहाँ पर बेकार में मेरा जो टाइम जा रहा था, पहले सेव the time, उसको आप क्या करो, समय की तो बचत तो कर लो। समय कहता है तुम मेरे को बचा लो, नहीं तो कल मैं तेरे को बर्बाद कर दूंगा। तो आज समय को तुम बचा लो, कल समय तुमको बचा देगा। ओके, तो दूसरा टॉपिक यदि आपने कंट्रोल कर लिया है, कंट्रोल your mind, अपने दिमाग को कंट्रोल करने की क्षमता यदि आपके अंदर है, तो हम लोग चलते हैं तीसरे टॉपिक की ओर। अब आज सोशल मीडिया, अब सोशल मीडिया में कौन कौन आ जाते हैं? फेसबुक आ जाते हैं, हमारे व्हाट्सएप आ जाते हैं, यूट्यूब आ जाते हैं, इंस्टाग्राम आ जाते हैं, ट्विटर आ जाते हैं। आजकल तो ये वीवो और पता नहीं कौन कौन से प्रकार के वीडियो जो चल रहे हैं, इस पर बहुत ज़्यादा टाइम किलर है, लोग उसको बहुत लाइक कर रहे हैं, देख रहे हैं। नहीं यार, यदि जो भी बंदा ये सब चीज़ें कर रहा है ना, मान के चलो जो वीवो पे है, टिकटॉक पे, ये सब वीडियो जो बना रहा है ना, तो it is not a good यार, ये अच्छा नहीं है, क्योंकि इस पर अच्छी वीडियो कभी पब्लिश नहीं होती है। अच्छी वीडियो नहीं, बताओ तुम आधा मिनट में क्या कर सकते हो यार, आधा मिनट देख करके कौन से नॉलेज तुम पूरा कर सकते हो? नहीं हो सकता है। यदि आप कहीं अपना समय को सोशल मीडिया पर बर्बाद कर रहे हो तो भूल बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। और यदि आप किसी से चैटिंग करते हो तो चैटिंग तो बहुत बड़ा टाइम किलर है। चैटिंग किस में करते हो? व्हाट्सएप में भी करते हो, फेसबुक में बैठते हो। मैं गारंटी देता हूँ कि आपको व्हाट्सएप खोल के बैठ जाओ और एक पेज मैं आपको दे देता हूँ लिखने के लिए, 1 घंटा हो जाएंगे लेकिन आप एक पेज नहीं लिख पाएंगे। क्यों? क्योंकि जब तक एक मैसेज आएगा तब तक देखोगे, अच्छा क्या आया, तब जाकर फिर से देखोगे, फिर से लिखोगे, फिर से देखोगे, फिर से लिखोगे, ऐसे होगा 1 घंटे बीत जाएंगे लेकिन आपका एक पेज नहीं लिख पाएगा। तो व्हाट्सएप और जो फेसबुक का जो चैटिंग है ना, बिगेस्ट टाइम किलर है आजकल का समय में। किसी से घंटों घंटों चैटिंग करते रहते, बहुत गलत काम है यार। यदि आप चैटिंग में लगे हो तो पक्का है आप गलत रास्ते पे हैं। तो सबसे पहले क्या करो, सोशल मीडिया को अवॉइड कर दो। सोशल मीडिया में फेसबुक है तो फेसबुक को अनइंस्टॉल कर दो, नहीं अनइंस्टॉल होता है तो उस ग्रुप पर वहाँ पर क्लिक बस मत करना। यदि किसी ग्रुप में जुड़ो तो वहाँ से निकल जाओ। व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल कर दो, चैटिंग जिससे कहते हो कुछ समय के लिए छोड़ दो, लेकिन बस एग्जाम अब ज़्यादा दिन नहीं रह गए, इसको भी थोड़ा ध्यान में रखो। यदि करना चाहते हो तब, ये सोच रहे हो कि मैं बुरा कर रहा हूँ तो मैं बुरा नहीं कर रहा, बस कुछ समय के लिए तैयार छोड़ दो और अभी तो अपना ध्यान जो है मैं जो कर रहा हूँ उस पर तो लगा लो, तब देखो यार क्यों नहीं एग्जाम में तुम्हारे 95% आते हैं। व्हाट्सएप को अनइंस्टॉल कर दो, इंस्टाग्राम को अनइंस्टॉल कर दो। यदि तुमने यूट्यूब पर कुछ ऐसे चैनल को सब्सक्राइब किया हो जहाँ से गाने मिलते हैं, जोक मिलते हैं, उन सब चैनलों को क्या कर दो, डिसब्सक्राइब कर दो। यदि चैनल तो सब्सक्राइब करना तो इस समय केवल एजुकेशनल चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि तुम्हारे जो काम वाली चीज़ें वो मिल सके, क्योंकि अब तुम्हारे एग्जाम नज़दीक आ रहे हैं। बल्कि कोई गाना, कोई सॉन्ग्स, कोई जोक, ये सब वीडियो तुम्हारे काम में नहीं आएंगे, तुम्हारे दिमाग में फालतू बकवासें भरी रहेंगी। क्योंकि जब तुम यार जो चीज़ें सुनोगे वही तो हमेशा बोलोगे। गाना सुनोगे तो हमेशा गाना गाओगे, जोक सुनोगे तो हमेशा जोक, क्या जोक जाके एग्जाम में लिखोगे क्या? नहीं यार, जोक नहीं लिखोगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि केवल एजुकेशनल वीडियो देखो ना।
10th के, 12th और बहुत सारे आपके यूट्यूब पर जो वीडियो अवेलेबल हैं, आप वहाँ से जा कर के देखिए और कई सारे आपको एजुकेशनल वीडियो मिल जाएंगे। और उन सब वीडियो को देखेंगे तो जब दिमाग में एजुकेशनल वाली बातें चलेगी तो क्या सोचोगे यार, पक्का रिजल्ट तो कुछ ना कुछ सुधरेगा ही सुधरेगा। ओके, अब हम लोग आगे चलते हैं। Give productivity to each time, give productivity to each time. प्रत्येक समय को प्रोडक्टिविटी दो, प्रत्येक समय को। ये कैसे हम प्रोडक्टिविटी देंगे? आपको क्या करना है, 1 घंटे का समय चूज करना है। देखिए क्या करना है आपको, 1 घंटे का समय चूज करो, 1 घंटे चूज करो, 10 मिनट चूज करो, आधा घंटा चूज करो, जो भी चूज करो। और मेरे को उस चुनने के बाद मेरे को ये पता करना है कि मैं आधे घंटे में 2 चैप्टर, 2 टॉपिक, जो भी तुम डिसाइड करो कि आधे घंटे में मेरे को ये 2 टॉपिक जो कन्फर्म है याद होना चाहिए। घड़ी देख करके आप जो स्टॉप वॉच लगा करके रख दीजिए वहाँ पर, ताकि आधे घंटे में मेरे को एनीवे करना है तो करना है, करना है तो करना है। ऐसा यदि मान के आप जो करते हैं तो पक्का वो टॉपिक तो बहुत आसानी से लर्न हो जाए, क्योंकि आपके दिमाग में कहीं ना कहीं प्रेशर क्रिएट हो जाता है। ये कहीं ना कहीं प्रेशर क्रिएट को, अरे यार आधे घंटे हो गए मैं कर नहीं पाया, मैं आधे घंटे इतने समय बीत गए मैं कर नहीं पाया, इस तरीके से प्रेशर क्रिएट हो जाता है। और पक्का है आधे घंटे के अंदर, 1 घंटे के अंदर जितना आप डिसाइड करते हैं ना उतना वो चीज़ें लर्न हो जाती है। तो बहुत अच्छा समय है, give productivity to each time. आप प्रत्येक समय को आप प्रोडक्टिविटी में चेंज कर देते हैं। प्रत्येक समय के मेरे को इतने समय में ये करना, इतने समय में ये करना, हर समय एक एक गोल जैसे समाप्त करो तुरंत अगले के लिए कुछ गोल बना लो, क्या इसके बाद से मेरे को ये पढ़ना, इसके बाद से ये पढ़ना। आप कुछ टॉपिक बनाओ, प्रत्येक सब्जेक्ट का कुछ टॉपिक बनाओ, मेरे को 5 मिनट में इस सब्जेक्ट का इतना टॉपिक कर देना है। इस प्रकार से यदि आप काम करेंगे तो कोई भी चीज़ें बड़ी आसानी से बहुत जल्दी लर्न हो जाती है। तो ये टॉपिक तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फॉर you. यदि आप पढ़ाई करने जब भी बैठते हो, यदि आप पढ़ाई करने जब भी बैठते हो, 1 घंटे के लिए बैठते हो, 2 घंटे के लिए बैठते हो, तो आप उसको डिवाइड कर दीजिए और प्रत्येक टाइम में क्या करिए, कुछ आप जो टॉपिक के द्वारा या कुछ चैप्टर के द्वारा, छोटे छोटे टॉपिकों के द्वारा भी आप डिवाइड करके 10 मिनट 5 मिनट में आप जो क्या कर सकते हैं, आप उसको बड़ी आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। ये जो स्टूडेंट है तो हर स्टूडेंट यार कभी कभी हमेशा फॉलो करता है। ओके, अब देखो नेक्स्ट पॉइंट हम लोग चलते हैं, wake up in early morning and do meditation. क्या करो कि हमेशा आप सुबह में उठो। यदि आप अभी तक नहीं उठ रहे हो तो अब से आप शुरू में सुबह से उठना स्टार्ट करें। सुबह उठने से जानते क्या होता है, सुबह उठेंगे तो सबसे पहले हमारा दिमाग फ्रेश रहता है। हमेशा मेरा माइंड क्या रहता है, फ्रेश रहता है। यदि माइंड फ्रेश रहता उसी समय 10 मिनट 15 मिनट आधा घंटा यदि मैं मेडिटेशन कर लेता हूँ, कुछ एक्सरसाइज कर लेता हूँ, तो मेरा दिमाग और फ्रेश हो जाता है। उस समय मेरा माइंड बहुत ही एक्टिव, बहुत ही फ्रेश काम करता है। और यदि उस समय मैं उठता हूँ, यदि मैं ये सब चीज़ें ऊपर वाली कंडीशन वाले जितने हैं यदि मैं फॉलो करता हूँ, तो पक्का सोचो यार कितनी यार एक महीना का 10 दिन में आप इतने सारे बदल जाएंगे जिसको पता नहीं चलेगा।
ओके, यदि ऊपर वाली चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं तो एक महीने के अंदर इतनी आप बदल जाएंगे जिसका लिमिट ही नहीं है। लोग बगल में कहने लगेंगे ये देखो कैसे बदल गया, इतना सारी बातें कैसे हो गई इसके अंदर कैसी इतनी सारी बदलावें आ रही है। तो आपको सवेरे उठने की आदत डालें। यदि अभी तक नहीं डाले हो तो आप जो समय बचा है, यदि आप अपने एग्जाम की दृष्टि से देखेंगे तो अभी भी सुबह उठना स्टार्ट कर दीजिए। सुबह उठने से फ़ायदा क्या होता है, आपके दिन बड़े हो जाते हैं। क्योंकि कुछ लोग उसी 24 घंटा में कुछ नहीं कर पाते हैं, कुछ लोग उसी 24 घंटे में कुछ नहीं कर पाते हैं और कुछ लोग उसी 24 घंटे में बहुत कुछ कर जाते हैं। क्या उन लोगों के लिए वो दिन भगवान ने छोटा बनाया था क्या? नहीं यार, एक्चुअली बंदा क्या है, वो 9 बजे उठता था, 8 बजे सवेरे उठता था। जब 8 बजे उठेगा तो क्या होगा, उसके लिए दिन तो छोटा हो गया ना। वो 8 बजे से शाम 10 बजे तक, 9 बजे तक ही काम कर पाएगा, उसके लिए दिन छोटा है। लेकिन जो बंदा 3 बजे उठेगा, 4 बजे उठेगा, उसके लिए 4-4 घंटे, 5-5 घंटे दिन बड़े हो गए हैं। क्योंकि जब तक वो उठेगा तब तक वो सब पीरियड में कितनी सारी चीज़ें वो काम कर लेगा। यदि आप 4 बजे उठते हैं तो 4 से 7 बजे के टाइम में 3 घंटा आप पढ़ लेंगे और बल्कि बगल वाला बंदा आराम से नाक खड़काता रहेगा। तो आप सबसे पहले सवेरे उठने की आदत डालिए, 3 घंटा वो भी सवेरे का, और इतनी सारी चीज़ें यदि आप फॉलो कर रहे हैं तो पक्का 3 घंटे में आप बहुत सारी चीज़ें कंप्लीट कर लोगे। अपने सिलेबस की कम से कम 3 सब्जेक्ट एक एक घंटा यदि पढ़ लोगे तो सवेरे का 1 घंटा शाम के 2 घंटा पढ़ने के बराबर होता है। जान लो मेरे दोस्तों, यदि आपके अंदर यदि कुछ क्षमता है 95% लाने की तो सवेरे उठने वाला चैलेंज है यार। सवेरे उठ गया जो मार्क ले गया, लेकिन सवेरे यदि नहीं उठ करके पढ़ते हो तो पक्का 95% मार्क तो दूर 80% 70% में घिसट करके रह जाओगे। तो सबसे पहले तुम सवेरे उठने की हैबिट जरूर डालो और उसके बाद से तुम क्या करो, ईच टाइम को प्रोडक्टिविटी में बदल देना। देखो 3 घंटे 4 घंटे सवेरे के कितने तुमको फायदेमंद दिलाते हैं, विश्वास नहीं हो रहा ना, एक दिन तुम करके देख लेना। मैं तो हमेशा ऐसा करता हूँ। Okay, after that touch all subject. जब सवेरे उठते हो तो लगभग जो है सभी सब्जेक्ट को ट्राई करो टच करने का, या सवेरे कुछ 3 सब्जेक्ट को टच कर लेते हो तो शाम तक जाते जाते लगभग सब सब्जेक्ट को आधा घंटा ज़रूर देख लो। और मैथ, जो इस पर मैथ हो गई, इंग्लिश हो गई, जो चीज़ें हैं जिस पर समय देने लायक हो आप उस पर समय दीजिए, लेकिन जिस पर नहीं है तो थोड़ा सा समय दीजिए, लेकिन दीजिए। सभी सब्जेक्ट पर कोई ऐसा दिन ना जाए कि जिसको कोई सब्जेक्ट को आप छुए ना, सभी सब्जेक्ट पर कम से कम कुछ ना कुछ हाथ लगाइए। Okay, after that avoid sleeping. आपको कम सोना पड़ेगा। आज के समय में कुछ लोग कहते हैं अरे यार 8 घंटे सोना जरूरी है, स्वास्थ्य के लिए इतनी ज़रूरी है, ये सब चीज़ें जरूरी। तो यार सो न मस्त से क्यों तब इच्छा कर रहे हो कि 95% पाना चाहते हो? सो डॉक्टर कहता है, ये कहता है, वो कहता है, 95% पाना है कि नहीं पाना, पहले ये तू बता। यदि पाना है तो तुमको अवॉइड स्लीपिंग करना होगा, यदि नहीं पाना है 60% पाना तो आराम से नाक बजा 8 बजे तक सो, 8 घंटे की नींद पूरा कर। लेकिन यदि जिसको पाना रहेगा ना तो पक्का यार उसको नींद नहीं आती है, वो सपने देखता है, एकदम साक्षात में सपने देखता है। जब साक्षात में सपने देखता है उसको पूरा करने की जब कोशिश करता है तो उसको नींद नहीं आती है।
तो तुमको बता 95% पाना कि नहीं पाना। यदि 95% पाना होगा तो अवॉइड स्लीपिंग करना होगा, आपको कम सोना होगा। अब कम सोने का मतलब इतना नहीं कि एक ही घंटा सो, 2 ही घंटा सो, सो ही मत, ये कौन सी बात है? अरे सो एटलीस्ट 4 our 5 our maximum, इतना सो लो तभी तो काम चलेगा, नहीं तो आप नहीं, आपका पत्ता नहीं हिलने वाला है। अब नाक बजा के लंबे लंबे नींद आप सोएंगे सोएंगे, लेकिन कभी कभी होता क्या है यार, बच्चे जैसे ही पढ़ना स्टार्ट करते हैं उनको क्या होता है, नींद आने लगता है। यार नींद आने से बड़ा यार दिक्कत होती है, नींद आने से कैसे बचे? यदि आपको नींद आ रही तो सिंपल सी यार कॉपी कलम उठाओ लिखना स्टार्ट कर दो, कॉपी कलम उठा लिखना स्टार्ट कर, कॉपी कलम उठा लिखना स्टार्ट कर, देख यार नींद छूमंतर हो जाएगी। लेकिन नींद यहाँ पर आएगी नहीं, क्योंकि जब तीसरा कंडीशन है, जो चौथा कंडीशन आप फॉलो करेंगे, give productivity to each time, प्रत्येक समय को आप प्रोडक्टिविटी में चेंज करके यदि आप काम करेंगे तो नींद तो बड़ी दूर की बात हो जाएगी, क्योंकि आपको आधा घंटा में 5 मिनट में एक गोल कंप्लीट करना तो नींद कहाँ से आएगी। लेकिन उसके बावजूद भी यदि किसी को नींद आती है तो लिखना स्टार्ट कर यार, देख देख के ना समझ रहा तो भी देख देख के लिख, देख देख के लिख, एक समय जरूर ऐसा आएगा कि तू समझ जाएगा। दोस्तों यदि इन सब टीकों को दोस्तों यदि इन सब ट्रिक को आप फॉलो करते हैं तो पक्का आपके एग्जाम में 95% मार्क आना तो बड़ी आसान सी बात हो जाएगी। एक महीने का जो समय है आपके पास, आप एक महीने के अंदर के आप 10 दिनों के अंदर आप बिल्कुल अपने आप को बदले हुए एक तस्वीर में पाएंगे, बिल्कुल अपने आप को पहले से बदला हुआ इंसान पाएंगे कि मैं पहले क्या था और आज मैं क्या हूँ। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता ही है। ओके दोस्तों, tata bye bye, see you, हम लोग मिलेंगे अगले नए वीडियो में।